राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का मनमाना रवैया अब कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी के लिए सिरदर्द बन गया है। स्थिति तो यहाँ तक आ गई है कि सचिन और अशोक गहलोत की लड़ाई में कांग्रेस पार्टी की छवि खराब होती जा रही है और स्थिति दिल्ली तक पहुँच चुकी है। सचिन और गहलोत की लड़ाई का पूरा पूरा नुकसान सोनिया गांधी को उठाना पड़ रहा है। हालात तो ये हो गए कि अब सोनिया गांधी अशोक गहलोत पर भड़कती दिखाई दे रही हैं। दरअसल अगर बात करें तो अशोक गहलोत ने जो रवैया अपना रखा है और जिस तरह राजस्थान मंत्रिमंडल में खाली पड़े विभागों पर नियुक्तियों को लेकर कोई कदम नहीं उठा रहे हैं, इससे सोनिया गांधी अशोक गहलोत पर नाराज़ हैं। सोनिया गांधी ये बात जानती हैं कि अशोक गहलोत sachin pilot के समर्थकों को राजस्थान मंत्रिमंडल में जगह नहीं देना चाहते, इसलिए वो राजस्थान मंत्रिमंडल को लेकर अभी कोई कदम नहीं उठा रहे हैं। लेकिन अशोक गहलोत का ये मनमाना रवैया न सिर्फ कांग्रेस के लिए राजस्थान में मुश्किलें खड़ी कर रहा है, बल्कि sachin pilot और पार्टी आलाकमान के बीच दूरियां भी बढ़ाता जा रहा है। आपको बता दें कि sachin pilot और उनके समर्थक जिस तरह अब आर पार की लड़ाई लड़ते नजर आ रहे हैं और sachin pilot ने यह खुलकर कह दिया है कि अगर पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी उनको लेकर बड़ा फैसला नहीं करती हैं तो वो पार्टी छोड़ने के लिए स्वतंत्र भी हैं। हालांकि अगर देखा जाए तो फिलहाल स्थितियों को संभालने की कोशिश सोनिया गांधी जितनी करती नजर आ रही हैं, उतनी ही स्थिति उलझती जा रही है, क्योंकि सवाल अब अशोक गहलोत की नाक का बन चुका है। अशोक गहलोत किसी भी कीमत पर sachin pilot के आगे झुकना नहीं चाहते और sachin pilot से हार नहीं मानना चाहते। यही वजह है कि अब अशोक गहलोत हार मानते दिखाई नहीं दे रहे हैं, बल्कि वो सीधे तौर पर sachin pilot को झुकाने की कोशिश कर रहे हैं। राजनीतिक में जिस तरह के हालात दिखते नजर आ रहे हैं और कांग्रेस की स्थिति फिलहाल जिस तरह राजस्थान में लड़खड़ाती नजर आ रही है, कहीं ऐसा ना हो कि एक पाया गिर जाए और गहलोत की सरकार पूरी तरह ध्वस्त हो जाए। अगर बात करें तो sachin pilot की मौजूदा मजबूत स्थिति ने कांग्रेस को राजस्थान के अंदर मजबूत कर रखा है। और आपको ये भी बता दें कि जिस तरह से sachin pilot ने पार्टी को आगे बढ़ाने के लिए इतनी मेहनत की है और शुरू से कांग्रेस के साथ जुड़कर उन्होंने कांग्रेस को जिस मुकाम पर पहुंचाया, उस मुकाम तक पहुंचाने में अशोक गहलोत का उतना बड़ा हाथ नहीं है जितना sachin pilot और उनके समर्थकों का है। यही वजह है कि राजस्थान की जनता भी दिल से sachin pilot को अपना नेता मानती है, क्योंकि sachin pilot ज़मीनी स्तर से शुरू के साथ से जुड़े रहे हैं। इतना ही नहीं, sachin pilot ने जमीनी स्तर पर जो पकड़ बनाई है उसका साफ सीधा असर राजस्थान में देखने को भी मिलता है। आपको बता दें कि जिस तरह से देखने को मिल रहा है कि sachin pilot भी अब अशोक गहलोत के आगे हार मानते दिखाई नहीं दे रहे। एक समय था जब sachin pilot और उनके समर्थक अशोक गहलोत और कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी के खिलाफ खुलकर नहीं बोलते थे, लेकिन आज स्थितियां बदली हैं और जिस तरह हालात बदले हैं उससे साफ पता चल रहा है कि sachin pilot ये समझ चुके हैं कि अगर पार्टी में आगे भी चुप रहेंगे तो उन्हें किसी तरह का कोई ना तो पद दिया जाएगा और ना ही उनके समर्थकों को कोई बड़ी जिम्मेदारी। इसीलिए sachin pilot ने अब अपनी चुप्पी तोड़ी है और वो खुलकर पार्टी आलाकमान और अशोक गहलोत को ललकार रहे हैं। आपको बता दें कि sachin pilot की इसी ललकार से अब सोनिया गांधी डरी हैं। sachin pilot की यह ललकार दिल्ली पहुंच गई है और दिल्ली पहुंचते ही सोनिया गांधी के होश उड़ते नजर आ रहे हैं, क्योंकि आगामी समय में कई राज्यों के अंदर विधानसभा चुनाव है तो वहीं साल 2024 का लोकसभा चुनाव भी है। ऐसे में कांग्रेस पार्टी अपनी ही अंदरूनी लड़ाई लड़ती नजर आ रही है और पार्टी अपनी ही स्थिति को संभाल नहीं पा रही। गौर करने वाली बात तो यह है कि जिस तरह से मौजूदा समय के हालात देखने को मिल रहे हैं वो बहुत ज़्यादा अलग है, क्योंकि मौजूदा समय की स्थितियां कुछ इस तरह का इशारा कर रही हैं कि अगर वक्त रहते राजस्थान की स्थितियों को संभाला नहीं गया तो शायद बहुत देर हो सकती है और बहुत बड़ा झटका कांग्रेस को राजस्थान में उठाना पड़ सकता है। आपको बता दें कि sachin pilot अब पूरी तरह से पार्टी के खिलाफ जाते नजर आ रहे हैं, तो वहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया को नई जिम्मेदारी मिलने के बाद से तो सिंधिया का मन और भटकता नजर आ रहा है। हालांकि अगर देखा जाए तो ज्योतिरादित्य सिंधिया को जो नई जिम्मेदारी मिली उसके बाद sachin pilot के मन में भी कई तरह के सवाल उठते दिखाई दे रहे हैं। हालांकि sachin pilot अभी जोश में आकर कोई कदम नहीं उठा रहे हैं, लेकिन अभी वो जिस तरह से धैर्य और सब्र के साथ काम कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि sachin pilot आगे भी लंबी पारी खेलेंगे और अगर कांग्रेस का साथ छोड़ते हैं तो कांग्रेस के लिए मुश्किलें ज़रूर खड़ी कर देंगे। ये बात कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी भी जानती हैं कि बिना sachin pilot के राजस्थान में सरकार चलाना गहलोत के लिए आसान नहीं है। भले ही गहलोत बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं और गहलोत अपने समर्थकों को लेकर तमाम तरह से पार्टी आलाकमान को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सच्चाई तो ये है कि sachin pilot से ज़्यादा मजबूत पकड़ गहलोत की नहीं है। और sachin pilot ने जिस तरह पार्टी को आगे बढ़ाने का काम किया है, ये बात पार्टी आलाकमान भी जानती है। वो बात अलग है कि सोनिया गांधी ने अपने करीबी नेता अशोक गहलोत को ही राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाया, जिससे sachin pilot और उनके समर्थक नाराज़ दिखे। लेकिन शायद तब और अब में फ़र्क दिखता नज़र आ रहा है, क्योंकि आज स्थिति sachin pilot के साथ पूरी तरह से खड़ी हुई है। आज स्थिति कुछ इस तरह की बन चुकी है कि sachin pilot जो हैं वो पूरी तरह से अब अपनी स्थिति को मजबूत कर चुके हैं और खुलकर अपनी मांग उठा रहे हैं। आपको बता दें कि sachin pilot को जिस कदर अपनी आवाज़ उठानी पड़ रही है और अपने हक के लिए लड़ाई लड़नी पड़ रही है, ये बात बीजेपी के कई नेताओं को पसंद नहीं आ रही। यही वजह है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया पर दांव खेलकर सचिन को अपनी तरफ करने की कोशिश की गई, क्योंकि sachin pilot युवा नेता हैं और जिस तरह उनकी लोकप्रियता न सिर्फ राजस्थान में बल्कि देश भर में इसका फ़ायदा बीजेपी आसानी से उठा सकती है। आगामी समय में जिस तरह से कई राज्यों में जो चुनाव हैं और चुनाव से पहले sachin pilot का इंतज़ार पार्टी करती दिखाई दे रही है। बीजेपी कोशिश कर रही है कि चुनावों से पहले sachin pilot पार्टी के साथ जुड़ जाएं और बीजेपी में शामिल हो जाएं, तो ऐसे में सीधे तौर पर कांग्रेस को तोड़ने में अब कोई कसर नहीं रह जाएगी। हालांकि अगर बात करें तो कांग्रेस फ़िलहाल पूरी तरह से टूट चुकी है और पार्टी में फ़िलहाल ही कुछ गिने चुने चेहरे रह गए हैं, वो भी पार्टी के लिए आगामी समय में कोई बड़ा काम नहीं कर पाएंगे। यानी कि sonia gandhi पार्टी को संभाल पाने में पूरी तरह नाकाम रही और उन्होंने कई युवा नेताओं को अपने हाथ से जाने दिया और जिस तरह रणनीति बनाई उनकी रणनीति भी विफल साबित हुई। अगर देखा जाए तो sachin pilot फिलहाल अब ऐसे युवा नेता ही बचे हैं जो पार्टी को आगे लेकर जा सकते हैं, लेकिन sachin pilot को भी नाराज़ कर कर sonia gandhi अपने लिए ही मुश्किलें मोल ले रही हैं और राजस्थान में भी स्थितियां अब अलग दिखती नज़र आ रही हैं। खैर, अब देखना ये होगा कि क्या sachin pilot के मन में जो अलग-अलग तरह के सवाल उठ रहे हैं, क्या ऐसे में sachin pilot भी पार्टी का साथ छोड़ देंगे या sachin pilot को बड़ी जिम्मेदारी देकर कांग्रेस पार्टी आलाकमान sonia gandhi उन्हें खुश कर देंगी। अब देखना ये होगा कि क्या स्थिति राजस्थान की रहती है। आज, आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।